हाई अब्रिवान मैं हुरतो मेरचल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपने फीमेल स्क्वाटिंग के बाड़े में तो सुना ही होगा अगर नहीं सुना है तो पहले शौट में बता देती हूं कि यह है क्या फीमेल जो स्क्वाटिंग होते हैं वो फीमेल यूरित्रा कैनल से होती है यूरित्रा वल से होती है यूरित्रा वल से होती है बट यह यूरिन नहीं होता लड़कियों का पिशाव यह नहीं होता बलकि यह एक फ्लुएड होता है जिसमें यूरिन की मात्रा हो भी सकती है बट यह यूरिन जैसा कलर भी हो सकता है पर इसमे नहीं होती यह एक दूसरे ग्लैंड की फ्रुएट होती है जो यूरित्रा कैनल से बाहर आता है जब एकसे से बैस पे फीमेल स्टिमूलेट होती है आउट ओफ कंट्रोल हो जाती है वो उसका उर्गाजम लेवल उसके दिमाग से बाहर हो जाता है और वो एजैकुलेट कर देत होती है फ्रॉम यूरित्रा कैनल अगर कोई फीमेल स्क्वैट करती है ना यह प उसने और गाजम तो चीव किया है बट कुछ एकस्टा-अडिनरी फील किया है जो सौ मे से सिफ फ़ाइब परसेंट औरत ही करती है बट खुजसे स्क्वैट करना इट कुईट, कुईट, पहले दो चीजों से आपको ध्यान हटाना पड़ीगा पहली बाद मेरी फीमेल ने कभी बताया नहीं कभी जताया नहीं अरे मेरी फीमेल ऐसी है भी क्या कि वह स्क्वैट करें स्क्वैटिंग एक ऐसी फीलिंग है जो कोई जान बूच के नहीं कर सकता बॉडी का रिफलेक्शन है ये बॉडी को अगर चरम उत्तेजना मिल जाती है न वो चरम सुक तक पहुंच जाती है न तो स्क्वैटिंग अपने आप हो जाता है तो इसलिए मैं मेल पार्टनर के अधियियरे में मदद कर सकें सबसे पहला यू टैकनिक है न वह है अपने फीमेल पांटर को चरम उत्तेजित करो अबास्ट पास्ट नहीं होता है फास्ट नहीं करना है समय देना है अपनी फीमेल पार्टनर को चरम उत्तेजित पहुचना है उसको इस तरीके से राउस करनी है ताकि वो राउसिंग मुमेंट में ही आउट ओफ कंट्रोल फील करे क्योंकि अगर वो चरम उत्तेजित नहीं होगी तो स्क्वैटिंग इंपॉसिबल है हाँ आपने उसको उत्तेजित कर दिया उसके बाद आपने स्टोक मार दिया फीमेल पार्टनर फीबी थोड़ी बहुत प्लेजर को फील कर सकती है बट स्क्वैटिंग के लिए फीमिल पार्टनर का चरम उत्तेजित होना बहुत ही जरूरी है वीडियो का आगे बनाने से पहले मैं आपको एक प्रोड़क के बार में बताना चाहती हूँ अगर आपको लगता है कि आप अच्छी से परफॉर्म नहीं कर पाती है आपका स्ट्रेंग्स, आपका पावर, अपकी इंडियॉर्ण, हर चीज में आपको कमी महसूस होती है आपका टेस्टरोशन लेवल भी आपको कम महसूस हो रहा है क्योंकि आपको स्पम काउन जो है वबता जो सीमिन प्रोड़क्शन है उसमें आपको पतलापन महसूस हो रहा है और आप बैट पर उतनी चीज़के से परफॉर्म नहीं कर पाते हो जिस लेवल पर चाहते हो आप बहुत जल्दी ही ठक जाते हो तो इस केस में आप चाहो तो आप माजून हप्शी का इस्तेमाल कर सकते हो इसमें वो सारी नेच्छल इंडियेंस है जो तेजी से आपके बड़ी में स्पम काउन को बढ़ाता है टेस्टरोशन को तेजी से बूस्ट करता है आपके बड़ी में स्टेमिना, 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 पावर, इंडियेंस को इंक्रीस करता है जिससे आपके sexual health improve होती है तो अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाते हो तो description box नपके इसकी link में जाएगी try out कर सकते हो otherwise screen पर जो number flash हो रहा है उस पे call करके भी आप इसको order कर सकते हो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरह number two, अकसर हमारी जो Indian females होती है वो shy होती है बहुत ही ज़्यादा shy होती है और इसलिए वो अपने आपको expose नहीं कर पाती lights में तो हो सके तो lights को off कर दो, off नहीं करना चाते, dim कर दो ताकि आपकी female partner आपके समने comfortable feel कर सके क्योंकि वो hesitate करेगी तो कभी भी squat नहीं कर पाईगी, वो feeling ही उसको नहीं आएगी, उसके दिमाग में हमेशे चलता रहेगा कि मेरी body उसके सामने exposed हो रही है, मेरे stretch marks exposed हो रहे है, मेरे लटकते हुए breast उसके सामने exposed हो रहे है, यह उसके दिमाग में चलता रहेगा, वो pleasure तक हासिल नहीं कर पाई बहुत बार female को ऐसा लगता है ना कि उसने ना urine पास कर दिया और female partner uncomfortable हो जाती है अपने male partner के सामने, तो अगर आपकी female ने ऐसा कुछ किया हो ना तो उसको relaxed होने के लिए कहो, it's okay, यह quite natural होता है, यह शुडवात होता है कि आपकी female partner squatting के लिए proper prepare हो चुकी है 3. अपने दारी और अपने नाखूनों को साफ कर लो भई, क्योंकि अगर आपके दारी और आपके नाखून एंकाउंटर के वक्त उसको चुपेंगे ना, तो feeling गई, इसलिए अपने दारी को थोड़ा सा soft, gentle रखने की कोशिश कर अपने नाखूनों को, क्योंकि जब आप fingering करोगे ना, तो अगर ये नाखून चुप गए ना, एंकाउंटर के वक्त, तो फिर उसको पेइन होगा, और squatting तो छोड़ो यार, वो हर चीज वहाँ पे स्टॉप कर देगी, नमबर थी, जब आप उसके डाउन पोशन में जा रहे हो, जब आप उसके क्लिट को स्टिमूलेट करने जा रहे हो, ओरल भी कर सकते हो, अगर आप fingering कर रहे हो ना, तो एक अच्छा ल्यूप का इस्तमाल जरूर करो, क्योंकि natural lube जो फीमिल पास करती है ना, वो थोड़ी उसको अच्छा फील करने दो, उसको बोलो कि वो रिलाक्स करे, उसके वजाइना को जब अपने जेंटल हातों से आप स्टिमूलेट करोगे ना, आप खुद देखोगे कि जब वो अपने आपे से बाहर होती जाएगी, जब वो इस चीज को फील करेगी ना, तो वो कुछ ऐ इसे हरकते करेगी ना, जो आपने पहले नहीं देखा होगा, ना चाहते हुए भी मूह से कुछ अलग तरीकी की आवाजे आ रही है, वो चीखे नहीं होगी, वो सिफ आवाजे होगी, वो बिलकुल माइल्ड साउन हो सकता है, बट हो सकता है कि आज से पहले आपने वो नहीं आप करते हैं कि आप कैसे समझोगे कि आपके फीमेल पार्टनर स्क्वाटिंग के लिए प्रिपेर हो रही है, दिखेए, जब भी आपकी फीमेल पार्टनर की बॉडी प्रॉपर अराउंस्ट होती है, वो प्रिपेर होती है और गयाजम के लिए, तब उसकी वजाइना फू बहुत ही जादा होगा, अगर आप उस वक्त आपके फिंगर्स को और जादा इंसट करोगे अंदर की तरफ, यानि कि जो सर्विक स्टिमुलिशन होता है, अगर वो आप दे सको, तो उस टाइम पे वो स्ट्रोक जैसा काम करता है, अपनी आपको हाइपर मत करो, अपनी आपको बॉड़ी चेंज हो रही है, आप जिस मोशन में अभी तक फिंगरिंग कर रहते, उसी मोशन में आपको करनी है, मोशन को चेंज नहीं करना है, हो सकता है कि अगर आप मोशन चेंज करोगे, तो सेंसिटिवीटी बदल जाए, अगर आप देख रहे हो कि फीमेल पार्टनर ए आप उसके कमफर्ट के हिसाब से अपने मोब्मेंट को चेंज कर सकते हो, बट कुछ भी स्टॉप नहीं करनी है, क्योंकि अगर आपने कुछ भी स्टॉप कर दिया, तो जो फीमेल को फील हो रही है, वो वही स्टॉप हो जाएगी, और जब फीमेल को एक्शुल में और्गा हो जाती है, हर चीज से बाहर हो जाती है, और फोकुस हो जाती है, क्या साउंड करी है, कैसा र्याक्शन करी है, कैसा इसका पॉस्चर है, कैसा इसका गैस्चर है, यह कुछ भी उसके दिमाग में तब नहीं होता, बस एक ही चीज़े होती है, कि मैं कुछ अलग फील करी और मुझे कुछ अलग ही महसूस हो रहा है हर फीमेल फवारी की तरह स्क्वैट नहीं करती है कुछ फीमेल बिलकुल माइल्ड सा स्क्वैटिंग करती है कुछ फीमेल मौडरेट करती है कुछ फीमेल बहुत जादा करती है Depend on के female की body react कैसा कर दी है female को हर दीन squat करवाना जरूरी नहीं कभी कबार अगर female squat करती है तो जो extreme orgasm उसको उचीव होता है उसके health के लिए अच्छा होता है उसके mind के लिए अच्छा होता है और आपके relationship के लिए भी अच्छा होता है क्योंकि यह जो effort डलते हो उसके लिए यह आपको बहुत मदद करता है और एक और बात आपको जरूर बता दू squatting के बाद female penetrate करवा सकती है क्योंकि squatting होती है वो उसका ejaculation तो होता है पर final destination नहीं तो उसके बाद भी female penetrate आराम से कर सकते है अगर आपने अपनी female partner को squat कर दिया है तो आप उसके बाद penetrate करके अपने आपको भी ejaculate कर सकते हो और यह आपके दोनों के bold life के लिए bold sexual life के लिए काफी helpful होता है यह tips अगर आपको helpful लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करे शेयर करे और सब्सक्राइब और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेस्बुक पे फालो करना बिल्कुल ना भोले Thank you